नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों JSSC JE के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं मेरे भाई, इसके रिजल्ट के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं, इसके कट ऑफ को लेकर बात करने वाले हैं, ठीक है। तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं। आपको भी पता है मेरे भाई कि इसका जो रिजल्ट है बहुत जल्द आना था, हालांकि इसका जो रिजल्ट है अभी तक इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जारी नहीं किया गया है, ठीक है। अब देखिए छात्रों की क्या रणनीति है, आगे का क्या प्लान है छात्रों का, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। लाइक वगैरह नहीं किए हैं तो लाइक वगैरह कर दीजिए, ठीक है। और वीडियो पर अगर पहली बार है या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि जितने भी Latest Update होते हैं जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे में आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आइए एक एक करके सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं दोस्तों। मेरे भाई आपको भी पता है कि 16 तारीख को आपका जो है धरना प्रदर्शन किया गया था JSSC JE result को लेकर, ठीक है। JSSC JE result को लेकर 16 तारीख को धरना प्रदर्शन किया गया था और आप सभी जो है शामिल थे इस धरना प्रदर्शन में। तो वहाँ पर देखिए जब छात्रों ने धरना प्रदर्शन किया तो वहाँ पर एक आश्वासन दिया गया था, ठीक है। अगर अगर आप भी धरना प्रदर्शन में शामिल रहे होंगे तो आपको पता है वहाँ पर आपको आश्वासन दिया गया था कि आप जो है आठ से दस आठ से दस दिन का आप हमें टाइम दीजिए, ठीक है। आठ से दस दिन का टाइम दीजिए, इसके अंदर ही आपको कोई पॉजिटिव रिस्पांस देखने को मिलेगा इसके आधिकारिक वेबसाइट पर। कहने का मतलब ये है दोस्तों, वहाँ पर आयोग के द्वारा बोला गया था कि आठ से दस दिनों के अंदर कुछ ना कुछ नोटिस हम जो है देंगे इसके रिजल्ट को लेकर, या फिर आपका जो रिजल्ट है इसे जारी कर देंगे, ठीक है। ऐसा जो है आश्वासन दिया गया था। लेकिन अब क्या है दोस्तों कि अब जो है आयोग सीधा मुकर रहा है कि हमने ऐसा कोई भी आश्वासन नहीं दिया गया दिया है, ठीक है। हमने जो है ऐसा कोई भी आश्वासन नहीं दिया है, ऐसा आयोग का कहना है। आपको बता दें दो से तीन दिन पहले, ठीक है, दो से तीन दिन पहले कुछ छात्र जो है इस आयोग पर विजिट किए थे। तो वहाँ पर देखिए आयोग के द्वारा सीधा बोला जा रहा है कि हमने कोई भी ऐसा आश्वासन नहीं दिया था कि आठ से दस दिनों के अंदर आपका जो रिजल्ट है इसके आधिकारिक वेबसाइट पर हम जारी कर ही देंगे। तो ऐसा जो है सीधा मुक, मुकर रहे हैं ये लोग। और सबको पता है मेरे भाई कि आठ से दस दिनों के अंदर आपका जो रिजल्ट है ये जारी किया जाएगा। ये जो बात है, ठीक है, ये जो बात है पेपर में भी आया हुआ था, पेपर में भी पब्लिश किया गया था, न्यूज़ में भी आया हुआ था। लेकिन आयोग जो है साफ मुकर रहा है कि हमने ऐसा कोई भी आश्वासन नहीं दिया है। अब देखिए छात्रों की क्या रणनीति है, छात्रों की जो प्लान है दोस्तों वो क्या है, तो वो चीज़ आपको बताते हैं।
देखिए दोस्तों, जब ये चीज़ जो है छात्र छात्रों ने सुना तो उनका यही प्लान है कि उनतीस तक, ठीक है, यानी कि आज के डेट में आपका जो रिजल्ट है ये जारी होने की पूरी पूरी संभावना वो लोग जता रहे हैं, ठीक है। छात्रों के द्वारा पूरी की पूरी संभावना जो है आज जताई जा रही है कि आज जो है इसका रिजल्ट इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। और अगर ऐसा नहीं हुआ, ठीक है, इन केस अगर आपका ऐसा नहीं हुआ, अगर आपका जो रिजल्ट है JSSC JE का आज इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जारी नहीं किया गया, तो छात्र छात्रों ने प्लान बनाया है कि इकतीस सॉरी तीस तारीख को, ठीक है, तीस तारीख को फिर से वो जो है धरना प्रदर्शन करेंगे। तीस जनवरी यानी कि कल के डेट में फिर से धरना प्रदर्शन आपका किया जाएगा। और ये धरना प्रदर्शन छोटा मोटा नहीं होगा, काफ़ी बड़ी संख्या में छात्र जाएंगे और धरना प्रदर्शन करेंगे आयोग पर, ठीक है। तो ये रणनीति है दोस्तों। तो ऐसे में हम आपसे कहना चाहेंगे मेरे भाई कि अगर आप चाहते हैं, ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि JSSC JE का कुछ रिस्पॉन्स आए, आपका जो रिजल्ट है जेई का ये जल्द ही पब्लिश किया जाए, तो आप जो है हाथ पे हाथ धरे मत बैठिए मेरे भाई, आपको भी आवाज़ उठानी पड़ेगी, ठीक है, आपको भी आवाज़ उठानी पड़ेगी, तभी आपका कुछ भला भला हो सकता है, ठीक। और जैसा कि आपको भी पता है मेरे भाई कि JSSC JE का ही जो चीज़ें हैं ये लेट होता है, ठीक है। JSSC JE का ही रिजल्ट नहीं आया। वहीं अगर बात करें हम एसएससी जेई की, तो आपको भी पता है कि सेम सेम एजेंसी होती है, ठीक है, सेम एजेंसी होती है और इन सब का सारा जो चीज़ें हैं ये क्लियर हो जाता है। सिर्फ जो है जेई का ही, JSSC JE का ही आपका जो काम है रुका हुआ है, तो ऐसे में आपको धरना प्रदर्शन करना पड़ेगा। और तीस तारीख को काफ़ी बड़ी संख्या में जो है आयोग पर विजिट करने वाले हैं छात्र छात्र जो है आयोग पर विजिट करेंगे, काफ़ी बड़ी संख्या में भीड़ होने वाली है, ठीक है। तो ऐसे में आप भी पार्टिसिपेट जरूर करिए करिए दोस्तों, जिससे आपका जो है एक पॉजिटिव रिस्पांस मिले। और अगर बात करें हम इसके कट ऑफ को लेकर कि सर इसका जो कट ऑफ है किस तरीके से रह सकता है, कौन से कैटेगरी में कितना कट ऑफ रह सकता है, तो ब्रांच वाइज आइए कट ऑफ आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से जो कट ऑफ वगैरह है आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आइए इस पर चर्चा कर लेते हैं मेरे भाई। कट ऑफ आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से जो कट ऑफ वगैरह है आपको देखने को मिल सकता है। और रिजल्ट की अगर बात किया जाए तो रिजल्ट जो है आज पूरी की पूरी जो संभावना है वो यही जताई जा रही है कि इसका रिजल्ट आज इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। अगर ऐसा नहीं होता है दोस्तों तो कल के डेट में आपका धरना प्रदर्शन किया जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं अगर आपका रिजल्ट आज जारी होता है तो आपको जो है हमारे चैनल के माध्यम से अपडेट कर दिया जाएगा। तो ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। आइए समझ लेते हैं इसके कट ऑफ को लेकर कि सर जो कट ऑफ वगैरह है ये किस तरीके से देखने को मिल सकते हैं, तो आइए इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं।
अब देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें कट ऑफ को लेकर तो पेपर वगैरह आप यहाँ से देख सकते हैं कि किस तरीके से पेपर वगैरह जो है आपका जो है कंडक्ट कराया गया था, या पेपर आपका दो सेट में करवाया गया था दोस्तों, पेपर वन और पेपर टू। अगर बात किया जाए पेपर वन की तो 120 प्रश्न कुल पूछे गए थे, 80 प्रश्न आपके थे जनरल इंजीनियरिंग से और 40 प्रश्न थे आपके जनरल नॉलेज से, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न आपका तीन मार्क्स का यानी कि 360 नंबर का पूर्णांक रखा गया था पेपर वन में। और वहीं बात किया जाए पेपर टू के बारे में तो यहाँ पे आप भी आप देख सकते हैं कि 120 प्रश्न पूछे गए थे और ये जो 120 प्रश्न पूछे गए थे ये पूछे गए थे आपके टेक्निकल से। 360 नंबर का पूर्णांक जो है इसमें भी रखा गया था। अब देखिए अगर बात किया जाए इसके कट ऑफ को लेकर, सर कट ऑफ क्या रह सकता है, तो ब्रांच वाइज कट ऑफ आप यहाँ पे देख सकते हैं। कैटेगरी आपको यहाँ पे दिया गया है और तीन ब्रांच आप, आपका जो है इसमें था, तो तीनों ब्रांच आपके यहाँ पे दी गए दिया गया है, ठीक है। अब देखिए कट ऑफ की अगर चर्चा करें तो कट ऑफ वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हैं। जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो सिविल के लिए कुछ इस प्रकार से आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। 425 से 435 अगर आपका स्कोर है तो आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वहीं अगर आप मैकेनिकल से बिलोंग करते हैं तो प-, 525 से 545 तक आपका जो कट ऑफ है रह सकता है। 560 से 570 तक रह सकता है इलेक्ट्रिकल में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिकल का जो कट ऑफ वगैरह है इसमें जो है थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिला है। तो एनालिसिस किया गया कट ऑफ है हमारे हिसाब से कुछ इसी प्रकार से जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। अगर बात करें ई डब्ल्यू एस की तो ई डब्ल्यू एस का भी आप कट ऑफ यहाँ से देख सकते हैं, बी सी वन का भी देख सकते हैं, सारे ब्रांच का जो कट ऑफ है दिया गया है, ठीक है, category wise. B C to का भी देख सकते हैं, एस सी और एस टी कैटेगरी का भी आप कट ऑफ यहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ से आप जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हमारे हिसाब से दोस्तों कुछ निम्न प्रकार से जो आपका कट ऑफ है देखने को मिलेगा। और अगर नॉर्मलाइजेशन की बात करें तो नॉर्मलाइजेशन के बारे में आप यहाँ से देख सकते हैं किस तरीके की जो नॉर्मलाइजेशन है यहाँ से हो सकता है, कौन सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो डिपेंड करता है आपके शिफ्ट पर कि कौन से शिफ्ट में किस तरीके से जो एग्ज़ाम है ये कंडक्ट कराया गया है। तो किस तरीके का हिसाब किताब है दोस्तों। तो 30 जनवरी को आपका जो प्रोटेस्ट होने वाला है इसमें जो है आप पार्टिसिपेट अवश्य कीजिएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए मेरे भाई, और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आज जो है इसका रिजल्ट जारी होता है या कोई भी नोटिस आता है इसके आधिकारिक वेबसाइट पर तो आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से अपडेट किया जाएगा। आगे जैसा भी अपडेट होगा इन्फॉर्म करते रहेंगे। मिलते हैं किस, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।